हेलो फ्रेंड वेलकम टू माई चैनल इस डिजाइन को बनाने के लिए हम दो इंच चोड़ा एक लंबा सा कपड़ा लेंगे कपड़े को ऐसे दोनों साइट से फोल्ड करके हमें इसके उपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला देनी है एक बराबर में सीधी सिलाई चलाते हुए हमने इस लाइन को कम्प्लीट कर ली है अब हम यहाँ से धागा को कट करेंगे और इस चोड़ी पट्टी की हमें कटिंग करनी है तो कटिंग करने के लिए हम 5 इंच की लंबाई नापेंगे यहाँ से कट कर लेंगे सेम साइज का ऐसी हम धेल सारी कटिंग कर लेंगे तो यह देखिए हमने ऐसी धेल सारी कटिंग कर ली है चोड़ी पट्टी की डिजाइन बनाने के लिए हमें एक लंबा सा कपड़ा लेना है कपड़े की लंबाई हमने साड़े 17 इंच ली है और इसकी चोड़ाई हमने साड़े तीन इंच लिये, कपड़े पे इस तरीकी सहायता से हमें बाकरम को चिपकाना है, यहाँ पे तीन इंच की लंबाई नापकर हमें कपड़े को ऐसे फोल्ड कर लेना है, कपड़े को सीधा करते हुए चोड़ी पट्टी को ऐसे फोल्ड करके हम यहाँ पर लगाएंगे यह देखिए चोड़ी पट्टी की आपको ऐसी डिजाइन बनाकर कपड़े की उपर लगाना है और इसके किनारे के साइड में सिलाई चला लेनी है बिल्कुल इसी तरीके से हमें सारे चोड़ी पट्टी को ऐसे फोल्ड करते हुए यहाँ पर लगाकर किनारे की साइड में सिलाई चला लेनी है तो यह देखिए फ्रेंड हमने एक साइड की लाइन कम्प्लीट कर ली है अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे एक साइड में हमने नौ डिजाइन लगाई है अब हम यहां से धागे को कट कर लेंगे अब हमें design के उपर यहां से सिलाई चलानी है यह देखिये सारे design को perfect shape में बैठाते हुए हम इसके उपर यहां पर सिलाई चला लेंगे इस line को complete करने के बाद इस design के दूसरे side में भी हमें same ऐसी design बना कर तयार कर लेंगे तो ये देखिए दोनों साइड में हमने ऐसी सेम डिजाइन बना कर तैयार कर ली है अब हम यहां से धागे को कट कर लेंगे दोनों साइड में सेम डिजाइन बनाने के बाद अब हमें डिजाइन में से एश्टरा कपड़े को कट करना है इसे दोनों साइट से फोल्ड करते हुए हमें चोड़ी पट्टी की डोरी तयार कर लेनी है अभी तक आपने हमारे चैनल को सस्क्राइब नहीं किये हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सस्क्राइब करके घंटे को बजा कर आलका ओप्सन सेलेक्ट करें इस चोड़ी पट्टी को हम बीच में से कट कर लेंगे ऐसे safety pin की सहायता से अब हमें चोड़ी पट्टी को design में ऐसे लगाना है एक एक design का हमें gap छोड़ते हुए ऐसे चोड़ी पट्टी को design में लगा लेना है इस line को complete करने के बाद जो हमारा दूसरे side का design है उसमें भी हमें सेप्टी पीन की साहता से ऐसे चोड़ी पट्टी को लगा देना है तो ये देखिए डिजाइन के दोनों साइड में हमने चोड़ी पट्टी को लगा दी है अब हम सुई धागा के मदद से डिजाइन के बीच में ऐसे मोती को लगा लेंगे डिजाइन में मोती लगाने के बाद अब हम आस्तिन का कपड़ा लेंगे ये रहा हमारा आस्तिन का कपड़ा आस्तिन की लंबाई कितनी यह यह नाप लेते हैं आस्तिन की लंबाई हमने 12 इंच लिये और इसकी चोड़ाई आप अपने हिसाब से ले सकते हैं आस्तिन के कपड़े को ओपन करते हुए नीचे की साइट से इसे ऐसे फोल्ड करेंगे और एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे अब हमें यहां से धागे को कट कर लेना है और आस्तिन के कपड़े को ऐसे फोल्ड करके हमें बीच में से दो भागों में इसे कट कर लेना है इस डिजाइन को आप सूट के बाजू में भी बना सकते ही और ब्लाउज के बाजू में भी बना सकते ही तो ये देखिए आस्तिन के कपड़े को हमने बीच में से दो भागों में कट कर लिया है अब हमें आस्तिन के कपड़े को फोल्ड करके डिजाइन के किनारे की साइड में ऐसे लगाना है ये देखिए डिजाइन के किनारे की साइड में ऐसे लगाएंगे इसे और इसके उपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे सिलाई चलाते समय हमें आज दिन के कपड़े को perfect shape में ऐसे बैठाती राना है जिससे आपके design में perfect finishing आएगी और आपका design easily तयार हो जाएगा इस line को complete करते हुए अब हम यहाँ से धागे को cut करेंगे धागे को cut करने के बाद same step को follow करते हुए design के दूसरे side में भी हम आज दिन के कपड़े को joint कर लेंगे तो यह देखिए आज दिन के कपड़े को ऐसे fold करके design के किनारे की side में लगाएंगे यहाँ पे अब हमें इसके उपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेनी है हमारा यह design complete हो चला है तो आपको हमारी यह simple सी और easy design कैसी लगी comment में जरूर बताए thanks for watching my video